दियर स्टुडेंट्स वेलकम बैक सब तो पहला था तो अनू जो तो अड़े एक्जाम होन जा रहे है ओन अड़ेली बैस्ट विशेज ते मैं उमीद कर दिया कि मेरे जड़े एफर्स ने हो तो अड़ेली फ्रूट्फुल होन गे ते मैंनों भी खुशी होएगी क्योंकि तुसी जेकर मेरे नाज जुड़े हों मैंनों इनना प्यार दे रहे हो ते शैद ताह दे रहे हो जेकर तुसी मैंनों अपने काबिल समय दे हो मैंनों बहुत अच्छा लगदा है जेदो तुसी मेरे को लों डिमांड कार दे हो बट कुछ बचे नहीं मैं डिमांड पूरिया नहीं कर पारी due to shortage of time मैं sorry भी feel कर दे हो बच्चें तो बट कोई गाल नहीं we are all friends चालदा रेंदा थोड़ा बहुत है ठीक है जी होनसी बच्चे जेड़ी में गाला वो करांगे how to attempt complete paper जेड़ा तॉड़ा पेपर है तुसी उन्हों सही तरीके नाल कि में complete करना है बट बच्चे पुछे दे है कि मैंनम long question किने नंबर दा जड़ा हैगा ये 10 नंबर दा होएगा देखो असी उदले किन्ने जड़े pages ने फिल करिए short note कि में attempt करिए त्यों किन्ने pages दा होना चाहिद है अपना आज ए दे भारे ही जड़ी गाला हो करांगे हुन सबतों पहला असी जे गाल कार देयां तो अड़ा 70 marks ता जेड़ा paper है 70 marks ता पेपर दे विच्च तो अन्नू section 3 होनगे A, B and C हुन A दे विच्च भी तो अन्नू 4 questions ने B दे विच्च भी 4 questions ने C दे विच्च तो अन्नू इथे होनगे 10 questions जेड़े A section दे विच्च चार questions होनदे है तुसी एन्ना दे विच्चों कोई भी दो अपनी मर्जी दे कॉर्डिंग लिखने होनदे है बच्चे सब्दों पहले हैं तुसी अपना जेड़ा paper है उन्नू सही तरीके ना पढ़ना है A, B, C तिन्नो जड़े section ने एक वार पढ़ो उन्नन दो वार पढ़ो क्योंके पहली बर पढ़ दे हैं असी थोड़ा कबर आठ दे विचे पढ़ रहे हैं इस करके सानू बहुत हैं गल्ला विचे समय नहीं हो दिया इस करके नू second time ज़रूर पढ़ो फिरेद नाल की होएगा तो अनू clear होजेगा केड़ा जड़ा question है तो अनू सही तरीके नाल ओंदा है हुण मैं तो अनू paper भी दिखा रहे हैं मैं इदी वीडियो तो पाचुकी है यह paper है ठीक है जी मैंनू पढ़ लिया ते ज़़ों तुसी paper पढ़ लोंगे अनू जड़ा question है ठीक है जी बहुत वधिया तरीके नाल ओंदा है तुसी अनू टिक कर लो कि हाँ तुसी ने एनो attempt करना है फिर बार वार था उन्हों जड़े चारो question है पढ़ान दी लोडनी पएगी एनल तुसी अपना जड़े टाइम अनू बहुत वधिया तरीके नाल ओंदा है तुसी नाल नाल तुसी टिक कर लो इनना था उन्हों पिपर अटेंप्ट करना बहुत सुखा होजेगा फिर इकज़ मेंगल होने explain the meaning of curriculum discuss the need and importance of curriculum for schools होने इदे विचे जड़ा question पूछे गया है तुसी इदे विचे सबतो पहला पचे जड़ा curriculum है उन्हों define करना है means उदा meaning ते definitions देनी है meaning ते definitions देनी है meaning ते definitions देन तो बाद फिर तुसी ने discuss करना है उदा नीड ते importance for schools ऐसरी के ना तुसी इन्हों attempt करने है होने ए जड़ा long question है तुसी इदे लिए किन्ने page पर ने है जिम के पहला आस ये तुछ गाल का रही सी के meaning है ते फेर एदा जड़ी नीड ते importance हो पुछी केई है हूं तुसी इन्हों divide करने नीड ते importance तुसी अलग लग भी लिख सकते हैं कठी भी लिख सकते हूं एज़ेच कोई जड़ा बहुता फरक है जब बहुत ही तो हमनों कोई tension लेंदी ज़रूर ते नहीं है क्योंकि दोनों वर्ड सेम ने जदो तुसी बचे मेनिक लिख देऊं तक कटो काट जड़े उपरों तुसी स्टार्ट करना है अपनी अंश शीर दे उपर लिखना ओथे एक गाले ते आ रख होगी तो आड़ा section केड़ा है ए ठीक है जब बिलकुल तो आड़ा उपर top ते होना चाहिदा है ते मोटा मोटा लिख्या होवे ता क्या question लिखनी ज़रूरत नहीं answer number तो आड़ा हैगा one जड़ा तो आड़ा इदर हाशिया लगया होएगा ओदे विच तो आड़ा आजएगा ते तुसी फिर ओदे according एथे जड़ा मेनिंग और शुरू कर लोंगे definition लिख लोंगे means एक जड़ी तो आड़ी sheet है करीकुल नहीं मेनिंग क्लियर कर दी होवे means with definitions और चाहिए गल्लानी बहुतियां करनी है तूदा पॉइंट गाल करनी है कि करीकुल में की होंदा है ठीक है की एदा असल देविच अर्थ है ते द उस्तो बाद definitions फे तुसी ओदे बारे जड़ी need ते importance हो लिख दोंगे हुन तो आड़ा जड़ा है question नहीं हो उदा answer complete हो गया बचे complete हो तो बाद तुसी ने की करना है जिते तुसी end करोंगे उथे conclusion लिखना बहुत जरूरी होंदा है conclusion चे word conclusion ना use करो बट तुसी ने जदो लि English है तो तुसी ओदे कोर्डिंग पंजाबी है ता ओदे कोर्डिंग means in the end we can say curriculum is very important and have a good need for all the schools एस तरीके नाल तुसी जड़िया चार पंच लाइना दे विच्छे तुसी जड़ा conclude हो नूं कर दोंगे ऐसे तरीके नाली पंजाबी मीडियम वाले बच्चे एसे तरीके नाली शुरू करने ते ओधा end भी करने जिकर तुसी conclusion नहीं लिखोंगे फिर examiner नूं लगेगा कि तो अनुहाले होर अंदा सी बट तुसी time दी shortage करके की किता उन्हों उत्थी left करता इस करके पामे तिन लाइना ने विचे conclude करो बचे बट उन्हों conclude करना बहुत ही ज़्यादा मीनिंग ते नीड ते इंपोर्टेंस वर्ड यूज होए ने तो अड़ा एक पेस ते ओधा मीनिंग क्लियर करनते लगया उन मैंनों लग दा कि तुसी कट टो कट जे बचे 36 पेजेज दी तो अड़ी आंसो शीट है ता जे तो अड़ा 70 माक्स दा पेपर है देखो ओधे वि ठीक है जी जे तुसी एक देली छे पेज भी यूज कर देऊ ता तो अड़े 24 पेजेज कवर होंगी जरूरी नहीं बचे कि तुसी छे पेज ही करने है पांजदा भी कार सकते हूं मैं सिर्फ तो अनूं एस्टीमेट लिगा के दासरियां कई वर यह हुंद है भी तुसी एक के कोश्चन ता तुसी एनना लंबा मीन साथ अठ नौ पेज दा कर देने हो ते बाकियां देली फे थोड़कुल एंड ते पेज नहीं बच दे इसकर के तुसी पहले यह प्लैनिंग कर लो कि तुसी जड़ा लॉंग कोश्चन है वो देविचे छे मैक्सिमम माने के चल लो क कि तुसी जड़े छे पेज नहीं पार सकते हो पार साथ भी सकते हो ठीक है जी बट तुसी देखना है बचे के जड़ा थोड़ा नेक्स्ट पेपर एंड ते ओ थोड़ा रहना जावे इसकर के तुसी उन्हों एदे कॉर्डिंग यूटिलाइज करना है हुन चार कोश्चन लॉंग कारने है ता जे तुसी छेशे पेज जाने कार देऊं ता तो अड़े सिर्फ जेड़े ट्वेंटिफोर पेजज ने ओ लगणगे फिर एगए देविच हुन देने टैन कोश्चन शॉर्ट नोट हुन शॉर्ट नोट जेकर तुसी मानलो बचे एक पेज़ा भी कार सकते हुन ता तो अड़े को टैन पेज़ेज लग जानगे हुन कई वर की हुन दै हुन ट्वेंटिफोर ते जेकर सी टैन नू जोड़के देखे ता टोटल साथ यह शीट्स यूज हो गया थर्टी फोर हुन था अड़ेकर बाचे भी किनिया किनिया बहुत कट इस करके बच तुसी बैलंस ओधर बनालो के जड़े लॉंग कोशन हो नू तुसी पांज ते करदों क्योंकि यह तुसी ने देखना है वी जे शौट नोड तो अनू वधी आंदेने ता तुसी जड़े लॉंग कोशन ने ओनना दी जड़ी लेंध थे हो कट करदोंगे थोड़ी सी मिन ज से दे कॉर्डिंग भी कर सकते हों जेकर तुसी सारे पंच-पंच पेज़ां दे कार रहे हो ता वी कोई चक्कर नी कोई टेंशन नी लेने तुसी ओदे विच मेन गाले देखने है कि तुसी मटीरियल किस त्रीके दा ले रहे हो सही लिख रहे हो जो तो आनू गाल पुछी करने या एस गाल तेफोकस करने है तुसी क्योंने क्लियर क्योंके सब्सेन देखने द्वारा नमा लिखन लगदेयां यह तुसी ओड़े अंडर लाइन किते होगे तुसी आन्यों फाइंड आउट करने सौखे होगे ऐसे तरीके न ले बच्चे शॉर्ट नोट ने ज्यकर तुसी यह पंच-पंच पेज़ां दे कार देऊं ता तुसी यह एक पेज दों प्लस भी कर सकते हो ठीक है जी माल लो डेड़ पेज़ा भी हो जेगा ता भी कोई फर्क नहीं पेंदा बड़ जेकर तुसी बचे शौट नोड नू तिन पेज़ा चार पेज़ा ले जोंगे ता ठीक है जी मिनिममम ठोड़े ताई हो सकते हैं जे तुसी बहुत बज़ी है अटे चापके चिता है तिनवा सब्सक्राख फिर पिर्फ टी थे सब्वाद्याओं लांग व्लाई प्लेक्टिव आयां फिर्फ में लिल्व कोशनेपडेंगे तुसिर्फ वेंगे कोड़ेंगे इक तो यह पैस दे विच दांगे बाचनाल ठीके वहो दालमें फैस दासता कि तुसिया तो जेड़ी मेन गाल ला हो एदे विच नो इंट्रोड़क्षन ठीके जी ए नहीं लिखनी इंट्रोड़क्षन बिल्कुल नहीं हुन्दी शॉर्ट नोट दे विच ते एक हूर गाल स्वारी नो कॉन्क्लिजन कोई कॉन्क्लिजन एदे विच तुसीने नहीं कड़ना तो अनू कोशन पूट किता गया अब्जेक्टिवस आफ करिकुलम जा एम्ज अफ एजुकेशन कोई भी तुसी ऐस्तर अंद कोशन लेलो इंपोर्टेंस ओफ करिकुलम होने एथ्थे तुसीने बच्चे की करना है डिरेक्ट है स्टार्ट कर लाएने अपना होने मालो एह है गासी अपना शॉर्ट नोट है सेक्शन सी साड़ा सी ठीके जी एदे विचे अंसर नंबर है साड़कोलो ओदे विचे एस तरीके ना हुएगा केड़े दा है साड़को लो 9 दा यह वी त्या आँचे रखना भी 9 कोश्चन दा जड़ा पहला आंसर तुसी कार रहे हो फिर दूसरा कार रहे हो तीसरा कार रहे हो वो दे कोडिंग तुसी ए जड़ा नंबर हो जरूर मैंशन करना है तो आनूं की सी एमस of education ठीके जी तुसी कोश्चन लिखना पहला एम की है और लाउन डेवलपमेंट तुसी उन्हों एक्सप्लेइन कर दो फिर दिविच सेकिंड आ गया ठीके जी थर्ड फोर्स जिनने आई जांदे थोड़ कोलो उनना तुसी लिखी जाओ ते एक्सप्लेइन करी जाओ बस एच कोई बचे इंटोड़क्शन देने कोई तुसी ने जड़ा conclusion आँ हो नहीं लिखना तुसी जड़ा थोणनों main question पूट कीता गया सिर्फ ओधे ते focus करनाई ओधे according तुसी सही तरीके नाल अपना जड़ा paper आँ हो करनाई क्योंके जिक्कर तुसी ओना चीजाने उपड़ टाइम वेस्ट करोंगे जा जिक्कर थोणनों short note मननों बहुत ज़्यादा होदे points होंदे ता प्लीज बचे उन्हों लंबाना लेके जाओ ठीके जी जिक्कर थोणनों points से ज़्यादा अंदे भी है ता तुसी ने की करना है उन्हानों थोड़ा explain कट कर दो बट जो important गाल है उन्हों तुसी जरूर विच मेंशन करों होने एता आगया points वाला जिक्कर थोणनों जिमें एम्स आगया objectives आगया need आगी या को हो रहेंदा आगया जीदे विच्छ थोड़कल headings सी बट कुछे short note एदा थी हुंदे जड़े बिल्कुल direct हुंदे है उन्हें ची भी अगसी एक्जेंपल लेन्या तो अन्हों पुछा है कि डिफाइन कि एजुकेशनल कि सिस्टम कि एक कोशन में व्यास ही लिया था और कुल किसे भी कॉंसेप्ट नों जाता और कि तुसे उन्हों डिफाइन करने तबच्छे कि दिफाइन करने मतलब हुंदाए कि तुसी जस्ट पहला थोड़े लिख दोंगे ठीक है जी फिर उदा meaning clear करना मीन सा meaning लिखोंगे की meaning है meaning करन दो बाद हो दिया definition जह ठीक है जी जह डिफाइन वर्ड यूज हुंदा है ता तुसी दिछ मीनिंग ते डेफिनिशन बस एने ची जान गया जे तुसी क्रेक्टरिस्टिक्स लिखना चौन दे हो ता लिख सकते हूं ता ओधे विचे तुसी ने बचे सिर्फ लाइना लिखनी याने जी मैंके एहे बहुत ही उपयोगी है एदा बहुत सारे था वादी परवर्तों कीती ज अंदी है तुसे अपने टॉपिक दे अकॉर्डिंग दिखने है ओधे अकॉर्डिंग बाद तुसे ने लिखने है ओधे बहुत है एडिंग बना अंदी तौन ज़रूरत नहीं है फिर इक बचे थो उन्नों बिलकुल यह आंदा भी राइटे शॉर्ट नोट ओन शॉर्ट स्मेस्टर सेकिंड वाले ने जा स्मेस्टर फॉर्थ वाले को लिखने टॉपिक है वो पढ़न पढ़े या तथ होनों लग दे वीचे कोई हैडिंग ने कुछ ने असे यह वारे की में लिखिए तुसे विचे देखो दा मीनिंग लिख दोंगे मारिंग सेंबली दाना की ठीक है ठीक है फिर लिख दो दब की महत्तव है जासे तुसी नंबर इक नंबर दो तिन लाइना लिखोंगे उचे थोड़ा वादिया त्रीके ने एक्स्प्लेइन होजेगा एक होड़ हैगा लॉंग टरम प्लैनिंग हुँन जेकर तो वन्हों एस तरह अंदा कोशेन होजे ता एदे विचे देखो फेर कोई हैडिंग नी बन रहे कोई डैफिनेशन नी है कोई मीनिंग नी है ता तुसी एस थे किमें करूंगे ता उसी ज़िदा पचे लॉंग टरम प्लैनिंग है तुसी मीनिंग लिखोंगे किमें लिखना है हुन मीनिंग मीनिंग नू लिखनदा भी पचे टांग हुंद है हुन जेड़ी एदे विचे में गाला आ रही है मनलो थो नू एदे विचे आरे है पान तो दास साल ठीक है फाइव टू टैनियर्स नू की कहां किसी लॉंग टरम प्लैनिंग हुन जड़ा यह वाला वर्ड तुसी यूज करोंगे ना ता प्लीज अनू अंडरलाइन कर दियो कहुंके सिर्फ एदे विच एही एक गाल ला जड़ी के बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट है जी दे बेशते तो आनू जड़े नंबर ने हो आगला एक भी दे सकदा है ते तिन दे वि हुन तुसी में फिर हुई गाला आन दिये लॉझ कौशन तुसी 5 पेज उन भी कर सकते ता भी सफिशेंट है छे दा कर दो आगले तो आगले लॉझ कोशन नहीं सही तरीके दाल थोड़ा काट कर लूँगी ठीक है जी क्योंके नंबर ता ने तो ज़्यादा बिल्कुल बहुत अच्छा अटेम्ट कीता है ता हुंदी है 100 परसेंट फिर पॉसिबिलिटी हुंदी है बट तुसी देखना है कि तुसी जड़ा मटीरियल हो किस तरीके दा लिख रहे हूं इकले हैडिंग तेनी जोर दीना थोड़ो बात विची भी देखोंगे कि थोड़ा हैडिंग ह हो सही तरीके नाल थे मैटर करदा हुए कि तुसी कि उन्हों सही तरीके नाल डिस्क्राइब कर रहे हूं जा नहीं कर रहे हूं हुआ हुआ है चार जड़े लॉंग कोश्चन ने देखोंगे चार चीका बचे चौवी दे विच भी हो सकरे तो अटे ठीक है जे तुसी दो सत सत दे बना अने हूं ठीक है ते दो पांज पाइंदे ता भी थोड़ा सही तरीके ना यूटिलाइज हो जेगा पिपर ठीक है देखना तुसी नहीं है बचे कि तुसी किस तरीके ना करना है हुआ जेड़ा शॉट नोट है तुसी बिल्कुल एन हैगा भी अद्धी शीट द पिपर वदे वीच है वदे वीच थो होना कोषन और ते भी 5 शोर्ट नोट होंगे जोटे वीच भी तुसी देखना ह bowl शेपीज ऩना कर नारिंग तुसी ने फिर शॉट नोट ने ना से था ही खरना है कि यद तोनी खोर्ने ङिए ओनगीं बाचन दी ठीक है मैं तुसी देखने हैं बचे नू की मैं करने हैं ते एक होर मेन गाल है बचे जट थोड़ा मालो हो तुसी section ए कार्यूं ठीक है जी section एदा जड़ा थोड़ा question है ओधा तुसी सही जड़ा answer हो end तक complete करता है जदों पचे complete हो जेगा मानलों यह अपने complete हो गया ता तुसी हो थे की करना है बिल्कुल हो थे line लगा दो ठीक है डबल लाइन लगा उन्ट बात किया फिर विक लाइन हो थे नीचे चाड़ दो तुसी लाइन चाड़न दा बतलब की होएगा कि examiner नुग clear हो जेगा कि तुसी यह थे जड़ा section नम्हें हो शुरू कर रहे हो तो अट जड़ा answer हो थे complete हो गया फिर अग्गे था चाड़ के फिर तुस तुसी बहुत जड़ा confused हो जाने हो शॉर्ट नोट ने बच्चे थोड़े section सी दे ठीक हो इत्थे तुसी की करूंगे मन लो नौमे दा तुसी कार रहे हो पहला ठीक हो बच्चे ए दे विच्चे थोड़ा complete हो जेगा ता उत्थे भी तुसी लाइन है जड़ी जरूर लोनी ह ता जो examiner नोँ पता लगजे के तुसी की कार रहे हो तो अगला जड़ा अंसर है तुसी उन्हों शुरू करन जा रहे हो इत्थे भी तुसी था चाड़ दो थोड़ी जी बहुती था नी चड़नी ठीक है जी एक लाइन तुसी जरूर हो थे चाड़ साक दे हो फिर अग्गे नौमेदा केड़ा बच्चे कार रहे हो दूसरा ऐसे तरीके नाली फेर लाइन नौमेदा तीसरा इगल होरते आंचे रखनी है तुसी जड़ा बच्चे सीरियल नंबर है इन्हों टुटन नी देना कॉंटिन्यूटी देविचे रखन है बाई दब यह किते हो भी जानताता करना बहुत जड़ोरी है ते कोश्यन दा खतम हो न लगाने भी बहुत ज़रूरी है हेंड राइटिंग अपनी वधिया रखनी है ते बचो मैंनू लगदा गभी मैं थो अनू अपने तरीके नाल जिन्दी मैंनू नौले सी मैं अपने एक्सपीरियंस दे कॉर्डिंग बहुत वधिया तरीके नाल समझा अन्दी कोशिश कीती है बट फेर भी जे तो अनू कुछ लगदा है कि मैं सही तरीके नाल नहीं समझा आ पाई तुसी मैंनू कॉमेंट करके जरूर दस्यों तांद्यों में तो अड़ी होर हेल्प कर सगा ते तो अनू किसे तरहां दी कोई प्रॉब्लम ना आवे थैंक्स फॉर वाचिंग